नमस्कार दोस्तों, DailyTechTuts चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम आपको हेल्थ मिनिस्टर्स Discretionary Grant के बारे में जानकारी देंगे। तो आइए दोस्तों, सबसे पहले जानते हैं कि ये हेल्थ मिनिस्टर्स Discretionary Grant है क्या। ये एक पुअर पेशेंट्स के लिए, यानी कि गरीब वर्ग के जो पेशेंट्स हैं जो किसी बीमारी से ग्रस्त हैं, उनके लिए Financial Assistance Scheme है, यानी कि आर्थिक सहायता की स्कीम है। ये एक सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है, यानी कि यूनियन गवर्नमेंट की तरफ से है और इसकी देखरेख Ministry of Health and Family Welfare यानी कि सेहत और परिवार कल्याण विभाग की तरफ से की जाती है। तो आइए अब डिटेल में हम जानते हैं कि ये है क्या। देखिए, सबसे पहले जानते हैं कि इसके लिए एलिजिबल कौन है, यानी कि इस स्कीम का फ़ायदा कौन-कौन उठा सकता है। ये स्कीम केवल उन लोगों के लिए है जिनकी फैमिली इनकम एनुअल यानी कि उनकी सालाना जो आय है वह 1,25,000 तक है, इससे ज़्यादा नहीं। तो अगर आपकी सालाना आय 1,25,000 तक है और आप अपनी बीमारी के लिए अपना इलाज जो है वो अफोर्ड नहीं कर पा रहे हैं, तो आप इस स्कीम के लिए एलिजिबल है। पेपर वर्क के साथ आप इस स्कीम के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो देखिए, इससे क्या होता है कि अगर आपको कोई, अ, जैसे एक्सपेंडिचर है आपका Government hospitals में, और कई बार ऐसा होता है कि Government हॉस्पिटल में फ्री मेडिकल फैसिलिटीज़ कुछ अवेलेबल नहीं होती, कई बार कुछ पेड होता है, तो उसके लिए भी अगर आपको इस स्कीम के अंदर जो फाइनेंशियल असिस्टेंस मिलती है उससे आप अपने जितने भी एक्सपेंडिचर्स हैं वह पे कर सकते हैं। तो इससे है क्या है कि अगर आप इस स्कीम के अंडर फाइनेंशियल असिस्टेंस ले रहे हैं तो आपकी ट्रीटमेंट सरकारी अस्पताल में होगी। इसमें नॉर्मल अस्पताल भी हो सकते हैं जैसे कि सिविल हॉस्पिटल्स होते हैं, या फिर super speciality hospitals जैसे कि डेडिकेटेड कैंसर हॉस्पिटल्स या फिर कुछ और टीबी हॉस्पिटल्स हैं, वहाँ भी आपका इलाज हो सकता है डिपेंडिंग अपॉन आपकी बीमारी क्या है। तो दोस्तों, हेल्थ मिनिस्टर्स Discretionary Grant के अंदर आपको अगर फाइनेंशियल असिस्टेंस यानी कि आपको आर्थिक मदद चाहिए तो आपको क्या-क्या पेपर वर्क लगेगा। सबसे पहले एक प्रिस्क्राइब्ड परफॉर्मा में जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो आपको डाउनलोड करना होगा। उसके लिए हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पे क्लिक कीजिए, वहाँ पे आपको एक पीडीएफ मिलेगा, वहाँ क्लिक करके आपको सारी डिटेल्स मिल जाएँगी। वह जो आपका एप्लीकेशन फॉर्म है उस पर दो हस्ताक्षर लगेंगे। सबसे पहले उस डॉक्टर का जहाँ पे एट प्रेजेंट यानी कि जो आपका डॉक्टर एट प्रेजेंट आपका इलाज कर रहा है, और दूसरा हस्ताक्षर लगेगा किसी भी मेडिकल सुपरिटेंडेंट, बट वो होना चाहिए सरकारी अस्पताल या फिर किसी भी सरकारी मेडिकल इंस्टीट्यूट जैसे कि मेडिकल कॉलेजेस के लिए।
दूसरी आपको क्या लगेगा, एक आपका इनकम सर्टिफिकेट यानी कि आय के सर्टिफिकेट की कॉपी। इससे ये पता लगेगा कि आपकी जो सालाना आय है वह 1,25,000 तक है या उससे कम है, उससे ज़्यादा नहीं है। अगर आपकी सालाना आय 1,25,000 से ज़्यादा है तो आप इस स्कीम के लिए एलिजिबल नहीं हैं। उसके बाद आपको एक तीसरी चीज़ जो लगेगी वो है आपकी राशन कार्ड की कॉपी। तो दोस्तों, इस पे हम अब जानते हैं कि आपको किस हिसाब से गवर्नमेंट की तरफ से फाइनेंशियल असिस्टेंस यानी कि आर्थिक मदद मिलेगी। देखिए, अगर तो आपका ट्रीटमेंट है उसका जो एस्टिमेटेड है, मतलब कि लगभग जो उसकी कॉस्ट है वो 1,25,000 यानी कि सवा लाख रुपया है, तो आपको गवर्नमेंट की तरफ से पचहत्तर हज़ार रुपये की फाइनेंशियल असिस्टेंस मिलेगी। अगर आपका ट्रीटमेंट का कॉस्ट 1,25,000 से ऊपर है तो आपको गवर्नमेंट की तरफ से 1 लाख रुपए की सहायता मिलेगी। और अगर आपका जो है, जो आपकी कॉस्ट ऑफ ट्रीटमेंट है वो 1,75,000 से ऊपर है तो आपको 1,25,000 की गवर्नमेंट से सहायता मिलेगी। आपकी जानकारी के लिए फिर से हम रिपीट कर रहे हैं, अगर आपकी ट्रीटमेंट का कॉस्ट 1,25,000 यानी कि सवा लाख रुपए तक है तो आपको गवर्नमेंट पचहत्तर हज़ार रुपया देगी। अगर आपका ट्रीटमेंट का कॉस्ट 1,25,000 तक से ऊपर है मगर 1,75,000 से कम है तो आपको 1 लाख रुपए की गवर्नमेंट सहायता देगी। और अगर आपका जो ट्रीटमेंट का कॉस्ट है वो 1,75,000 से ऊपर है तो आपको गवर्नमेंट 1,25,000 रुपये की जो ट्रीटमेंट की सहायता मिलेगी, यानी कि आपको इतनी फाइनेंशियल असिस्टेंस मिलेगी। तो दोस्तों, ये था सारा हमने आपको बताया स्कीम क्या है, इसके अंदर कौन-कौन इसका फ़ायदा ले सकता है और किस हिसाब से आपको फाइनेंशियल असिस्टेंस मिलेगी। तो दोस्तों, हमारी आपसे एक बार फिर से बहुत ही काइंड रिक्वेस्ट है, कृपया अगर आपके आसपास कोई ऐसा पेशेंट है जो अपनी फाइनेंशियल कंडीशन के कारण अपनी ट्रीटमेंट नहीं करवा पा रहा है तो कृपया उससे ये जानकारी ज़रूर शेयर करें, क्योंकि गवर्नमेंट की मैक्सिमम स्कीम्स की जानकारी इन लोगों तक नहीं पहुंच पाती। तो कृपया लोगों की आसपास मदद कीजिए, उनसे ये जानकारी शेयर कीजिए ताकि वो गवर्नमेंट से असिस्टेंस लेके अपना इलाज अच्छी तरीके से करवा सकें। दोस्तों, आशा करते हैं कि हमारा आज का वीडियो आपको पसंद आया हो। कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। धन्यवाद।